हेलो एवरीवन, आज हम तैयार कर रहे हैं बच्चों के लिए एक बहुत ही क्विक और हेल्दी सा लंच बॉक्स। इसे बच्चे न सिर्फ देखना पसंद करते हैं बल्कि खाना भी बहुत पसंद करते हैं। And this is healthy too. तो welcome to food का Attitude और let's see कि इसे कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले बॉइल्ड पोटैटोज़ लिए हैं, उसको आप चाहे तो ग्रेट कर सकते हैं, चाहे तो इस तरह से हाथ से मैश कर सकते हैं। अच्छी तरह से आपको मैश करना है, मेक श्योर कि इसमें लम्स नहीं रह जाएं। उसके लिए अगर आप फ्रेश पोटैटो बॉईल करते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। इसमें मैंने मिलाया है जिंजर गार्लिक पेस्ट, साथ ही मैंने ग्रीन चिलीज़ डाली हैं चॉप्ड, वाइट नमक, काला नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, सूखा धनिया बहुत सारा, हींग डाली है थोड़ी सी, गरम मसाला आधा चम्मच के आसपास, लाल मिर्च। लाल मिर्च आप देख लीजिएगा, बच्चे अगर आपके खाते हैं तो डालो, नहीं डालनी कोई बात नहीं, हरी मिर्च ऑलरेडी डाली हुई है। और ये मैंने ऑरिगेनो डाली है थोड़ी सी। प्लस इसमें मैंने डाल दिए हैं ब्रेड क्रम्स, जिनको मैंने ना भून कर रखा हुआ था बेसिकली, ताकि ख़राब ना हो जाए, तो मैं उनको थोड़ा सा भून कर रख लेती हूँ। प्लस इसमें मैंने Chap Masala ऐड किया है। अब इसको हम बहुत अच्छे तरह से मिक्स करके इसका एक आटा गूंद लेंगे और उसके बाद इनको हम टिक्कियों की शेप दे लेंगे। जैसे हमने टिक्की, आप कोई भी शेप दे सकते हो, आप हार्ट शेप दे सकते हो, जो भी आपके बच्चों को पसंद हो शेप्स बेसिकली वो दे सकते हैं आप। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको इसको राउंड शेप ही देनी है, तो आप जो भी शेप देना चाहें आप वो दे सकते हैं। नाउ uh, मैंने ये टिक्कियाँ बना के रेडी कर ली। अब मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैंने लिया है देसी घी। आप ऑब्वियसली कोई भी घी तेल यूज़ कर सकते हैं, मैं देसी घी यूज़ कर रही हूँ और इसको शैलो फ्राई कर रही हूँ। इसको और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए एयर फ्राई भी किया जा सकता है, बट सिंस आज मैं इसको पैन में ही बना रही हूँ, आज मैं एयर फ्रायर में नहीं बना रही हूँ इसको। तो इस तरह से मैंने जब ये सारा मिक्स कर लिया, आप अच्छा इसमें आप वेजिटेबल्स भी अपनी चॉइस की डाल सकते हैं अगर कोई डालना चाहे तो। तो इस तरह से आप देखेंगे गोल्डन ब्राउन टिक्कियों का कलर आ चुका है, लेकिन हमें इसे पूरी तरह से नहीं पकाना है। अप्रॉक्सीमेटली 80 टू 90 परसेंट जब ये पक जाएंगी तो हम इनको बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि हम इनको दोबारा से पैन में डालेंगे, लेकिन प्रेस करने के बाद। बेसिकली हम प्रेस करने का हमारा जो रीज़न है वो सिर्फ ये है कि हमने इसको जो है अंदर तक अच्छे से पकाना है, क्योंकि हम इसको फ्राई नहीं कर रहे हैं ना, डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं। तो शैलो फ्राई करने के लिए जब हम इसको इस तरह से कर लेते हैं ना, तो ये अंदर से अच्छे से पक जाती है। तो आइए अब इसकी असेंबलिंग कर लेते हैं। तो ये इस तरह का कटर है मेरे पास, आप कोई भी कटर ले सकते हैं अपनी चॉइस का, राउंड काटें, हार्ट शेप में काटें, कोई भी काटें। तो मैंने ये बेयर शेप का लिया है, ये आपको अमेज़ोन से इजीली अवेलेबल हो जाता है, मिल जाएगा। तो मैंने टू स्लाइस लिए हैं जिनको मैंने इस तरह से इससे बेयर शेप से काट लिया है।
अब आपने एक स्लाइस लेना है और एक गलत वाला ले लिया, ओके राइट वाला स्लाइस ले लिया। अब इसके ऊपर मैंने लगाई टिक्की, एक लगाया अनियन। अब लगाऊंगी मैं इसके ऊपर एक पनीर का स्लाइस, आप चाहें तो चीज़ स्लाइस रख सकते हैं। इस पे डाला थोड़ा सा Chap Masala, थोड़ी सी डालेंगे इसमें ग्रीन चटनी, थोड़ी सी डालेंगे इसमें टोमेटो केचप और और कोई चॉइस अगर आपके पास है, आपके बच्चा और कुछ पसंद करता है तो आप वो डाल सकते हैं। अभी मैंने इसके ऊपर दूसरा वाला स्लाइस रख दिया है, इसकी आईज़ और माउथ बना देंगे हम केचप से। और आपका ये प्रिटी सा सैंडविच कम बर्गर कम टिक्की ब्रेड बनकर तैयार हो चुका है। अपने बच्चों को इसे लंच बॉक्स में डाल के दीजिए, they will love it, they will enjoy it.